हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Infinix Smart 8 Plus phone में आप लोग internet speed को कैसे show कर सकते हो। अगर आपके पास एक Infinix Smart 8 Plus phone है और इस फ़ोन में जो है आपको internet speed को show करना है, जैसे कि मेरे स्क्रीन में आप लोग देख पा रहे होंगे गाइस, मेरे status bar में जो है यहाँ पर internet speed show हो रहा है, मतलब मेरा जो WiFi का स्पीड है वो कितना आ रहा है वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। उसके बाद मेरा मोबाइल data का स्पीड जो है कितना आ रहा है वो भी आप लोग यहाँ पर से देख सकते हो। लेकिन अगर आपके फ़ोन में ये internet speed show नहीं हो रही है तो कैसे आप लोग इसको show कर सकते हो बिना किसी एप्लीकेशन वगैरह को डाउनलोड किए। तो आज के वीडियो में मैं यही बताऊंगा गाइस आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। internet speed को show करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस का। तो इस डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर से फिर से नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो लास्ट में आपको एक ऑप्शन मिलेगा status bar का। तो इस status bar के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही यहाँ पर देख सकते हैं कि जो पहला वाला ऑप्शन है show internet speed का, तो आपके फ़ोन में ये ऑप्शन बंद रहेगा क्योंकि आपका आपके फ़ोन में जो है internet speed show नहीं हो रहे, इसका मतलब ये ऑप्शन आपके फ़ोन में बंद है। तो आपको इस ऑप्शन को ऑन करना है। ऑन करने के लिए हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही ऑप्शन ऑन हो जाएगा और ऑन होते ही आपके फ़ोन में जो है status bar में internet speed show हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Infinix Smart 8 Plus phone में internet speed को show कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।